कई बार ऐसा होता है कि आपको किसी शादी में जाना होता है या फिर कहीं घूमने जाना होता है, उसी टाइम पर आपके पीरियड्स आने लगते हैं और प्लान बिगड़ जाता है। ऐसे में हम आपको कुछ ऐसे तरीके बता रहे हैं जिनसे आप पीरियड को जल्दी ला सकती हैं और टेंशन फ्री होकर अपना टाइम अच्छे से एंजॉय कर सकती हैं। लड़कियों को किसी ट्रिप पर जाना होता है या कहीं घूमने जाने का प्लान बनाते समय या फिर किसी दोस्त या रिश्तेदार की शादी में जाते वक्त पीरियड की डेट का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि इवेंट के दौरान पैड चेंज करने के साथ ही हैवी फिजिकल एक्टिविटी में परेशानी आ सकती है। कई बार इसके चलते प्लान कैंसिल भी करना पड़ता है। कई बार ऐसा भी होता है कि पीरियड लेट हो जाते हैं और परेशानी बढ़ जाती है, तब वे पुराने नुस्खे ढूँढने लगती हैं जिनसे पीरियड जल्दी आ जाए। हम आपको कुछ ऐसे ही टिप्स बता रहे हैं जिनकी मदद से आप पीरियड जल्दी से जल्दी ला पाएंगी। एक बात का आपको ध्यान भी रखना है, इन उपायों के इस्तेमाल से अबॉर्शन भी हो सकता है। अगर आपको लगता है कि गर्भावस्था की वजह से आपके पीरियड्स में देरी हो रही है तो इसका इस्तेमाल न करें, यानी कि गर्भपात का भी खतरा है। तो इसलिए आप उन लोगों को इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जो अभी पीरियड नहीं चाहती हैं, मतलब प्रेगनेंसी रखना चाहती हैं। पहला है अजवाइन। 150 ml पानी में 6 ग्राम अजवाइन को उबाल लें और दिन में तीन बार पिए। इसके अलावा दो बार अजवाइन की चाय पिए। अगला है जीरा। जीरा की तासीर गर्म होती है, इसका भी अजवाइन जैसा प्रयोग किया जा सकता है। अगला है कच्चा पपीता। यह सबसे आसान और सुलभ उपाय है जिसकी मदद से पीरियड जल्दी आते हैं। पपीते में ऐसा तत्व होता है जो यूट्रस में कसाव पैदा करता है। कसाव के कारण पीरियड जल्दी आ जाते हैं। कच्चे पपीते का जूस बनाकर पिएं या फिर आप कच्चा भी खा सकते हैं। अपने मासिक चक्र के बीच में रोज़ पपीता ज़रूर खाएं। अगला है अदरक। अदरक पीरियड लाने वाले सबसे ताकतवर उपायों में से एक है। यह बेहद गर्म होता है, हालांकि इसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। अदरक से गैस बनती है। हालांकि अगर आपके पीरियड काफ़ी डिले हो गए हैं तो अजवाइन और अदरक की चाय ट्राई कर सकती हैं, इससे आपका काम हो जाएगा। अगला है धनिया। अनियमित पीरियड के लिए धनिया के दाने भी बेहतर उपाय हैं। अपने पीरियड से पहले एक चम्मच धनिया के दानों को दो कप पानी में उबालें, फिर छान कर उसे दिन में तीन बार पिएं। अगला है सौंफ। सौंफ की सुगंधित चाय के इस्तेमाल से भी आप जल्द से जल्द पीरियड ला सकती हैं। एक ग्लास पानी में दो चम्मच सौंफ रात भर रखें और सुबह छान कर पी लें। खाली पेट सुबह सौंफ के इस पानी का प्रयोग करने से भी आपको फ़ायदा होगा। अगला है मेथी दाना। मेथी के दाने को पानी में उबाल कर पिएं। इस उपाय का इस्तेमाल करने से पहले अपने विशेषज्ञ की सलाह ज़रूर लें। अगला है अनार। आपकी नियमित डेट से पंद्रह दिन पहले से दिन में तीन बार अनार का जूस पीना शुरू कर दें, इससे आपको पीरियड जल्दी आ जाएंगे। अगला है तिल। तिल को अपनी नियमित डेट से पंद्रह दिन पहले इस्तेमाल में लाएं। यह काफ़ी गर्म होता है, इसलिए आपको कोई नुकसान भी पहुंचा सकता है। तिल के दाने को दिन में दो से तीन बार शहद के साथ लें। अगला है विटामिन सी वाले फूड। नींबू, संतरा, कीवी, आंवला जैसे फल जिनमें विटामिन सी की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, इनका सेवन करें।
इससे प्रोजेस्टेरोन लेवल में बढ़ोतरी होती है, जो पीरियड लाने में काफ़ी मददगार होता है। अगला है गाजर। गाजर में कैरोटीन होता है, इसका जूस बनाकर पीने या फिर खाने से पीरियड जल्दी आते हैं। अगला है गुड़। गुड़ में जीरा, तिल और अजवाइन मिलाकर खाएं, इससे पीरियड जल्दी आएंगे। अगला है खजूर। खजूर से भी शरीर में गर्मी बढ़ती है। अपनी नियमित तारीख से पहले खजूर की एक सीमित मात्रा में सेवन करें, इससे लाभ होगा। अगला है अंडा। अंडों में प्रोटीन होता है, जिससे आपकी बॉडी पीरियड से संबंधित समस्याओं से निपटने की क्षमता पा पाती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।